oneplus nord 2 5G जो कि अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है OnePlus की तरफ से, उसका सेल स्टार्ट होने वाला है 26 जुलाई को। और मेरे पास DM आने शुरू हो गए कि इसको कैसे परचेज करें, क्या इसके अंदर कोई ऑफर है या फिर कोई तरीका है जिससे हम परचेज कर सकते हैं। कुछ लोगों की तरफ से ये भी पूछा गया क्या ये प्राइम डे सेल के अंदर आने वाला है, तो जो नॉन प्राइम मेंबर्स हैं Amazon के वो क्या इसको परचेज कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर सारे जो जवाब हैं वो मिलने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, छोटा वीडियो होने वाला है, स्किप मत कीजिएगा। सबसे पहले बात करते हैं oneplus nord 2 के बारे में। आपको बता दें कि oneplus nord 2 जो कि हाल ही में लॉन्च किया गया OnePlus की तरफ से एक ऐसा फोन है जो कि oneplus Nord के सक्सेसर के रूप में माना जा रहा है। oneplus Nord को बंद करने के बाद ये फोन लेके आया गया है। 15 मेगापिक्सल का AI triple camera with OIS इस फोन का एक तरीके से USP है। इसके अंदर MediaTek का Dimensity 1200 AI chipset लगा हुआ है जो कि इस फोन को अलग बनाता है, और रैप चार्जर 65 जो कि आपके फोन को बहुत तेजी में चार्ज करेगा, ये इन फोन्स को अलग करता है Nord से। साथ ही साथ आपको यहाँ पे ड्यूअल स्पीकर का सपोर्ट दिया जाता है जो कि OnePlus की तरफ से इंट्रोड्यूस किया जाने वाला एक बहुत अच्छा आप कह सकते हैं कि बेनिफिट है उन सभी के लिए जो कि 30,000 के आसपास में फोन लेना चाहते हैं। दोस्तों oneplus Nord के द्वारा oneplus nord 2 launch किया गया और लॉन्च करने के बाद जब इसकी प्राइसिंग निकल के सामने आई तो काफी लोगों के द्वारा बताया गया कि जबरदस्त प्राइसिंग है और ये फोन 28,000 रुपये में मिल रहा है देखने को। आपको बता दें कि कब से आप उन प्राइसेस में आप परचेज कर पाएंगे प्रोडक्ट्स को, कब से आप इन सब चीजों के बारे में देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा कि प्राइम डे लॉन्च है ये, तो ये फोन 26 और 27 जुलाई को अवेलेबल होने वाला है Amazon के ऊपर। हो सकता है कि बहुत जल्द ये फोन बिक जाए और 26 जुलाई के रात में 12 बजे ही ये फोन आउट ऑफ स्टॉक चला जाए, लेकिन 26 जुलाई को इसका बुकिंग स्टार्ट होने वाला है। आज की डेट में कोई भी प्री बुकिंग इस फोन का नहीं है। oneplus Nord जब लॉन्च हुआ था तो उसके अंदर प्री बुकिंग रखा गया था, जिसके कारण काफी सारे गिफ्ट्स भी दिए गए थे लोगों को। लेकिन अब एक एस्टैब्लिश नाम हो गया है Nord market के अंदर OnePlus की तरफ से, तो OnePlus की तरफ से कोई भी इस प्रकार का ऑफर इस बार नहीं लेके आया गया है। 29,999 रुपए के ऊपर आपको 10% इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिलने वाला है HDFC bank के साथ, मतलब कि Amazon के ऊपर 1500 रुपए तक का डिस्काउंट आपको देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें कि अवेलेबिलिटी जो है, साथ ही साथ आपको बता दें कि अगर आप oneplus Nord phone खरीदना चाहते हैं लेकिन आपके पास प्राइम मेंबरशिप नहीं है तो ये फोन अवेलेबल होने वाला है OnePlus का जो अपना ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसके ऊपर, जिसकी जो इंफॉर्मेशन है वो आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे। अगर आप इस एप्लीकेशन के थ्रू परचेज करते हैं 26 जुलाई टू 7 जुलाई के अंदर, तो आप अगर 2000 पहले परचेजर बनते हैं तो आपको oneplus Nord का fanny pack free as a gift दिया जाएगा। क्या होता है ये, तो इसका मतलब यह है कि 1700 रुपए का डिस्काउंट आपको एक तरीके से मिलने वाला है इस फैनी पैक के साथ।
1000 रुपये का डिस्काउंट आपको HDFC bank के कार्ड के साथ मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप EMI में कन्वर्ट कराना चाहते हैं तो नो कॉस्ट EMI 6 month तक आप ले सकते हैं। दोस्तों ये है oneplus nord 2 का ऑफर जो OnePlus का वेबसाइट है उसके ऊपर। दोनों के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे जाकर देख सकते हैं और समझ सकते हैं। एक आपको इंटरेस्टिंग बात बता दूं, OnePlus Nord launch किया गया, लॉन्च करने के साथ जैसे एक ब्रांड OnePlus Nord जब लॉन्च किया गया था तो आपको बता दें कि 6GB 64GB जो था 25,000 का लेके आया गया था और उस फोन को बहुत कम टाइम तक बेचा गया था। उसी प्रकार से आज की डेट में जो इन्फॉर्मेशन निकल के सामने आई वो ये है कि अवेलेबिलिटी जो है वो ये रहने वाली है 6GB वाले फोन की, वो 30 अगस्त को आने वाली है। आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जो कि आपको यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में लिखा हुआ है कि 6GB वाला जो वेरिएंट है ब्लू हेज वो आपको 30 अगस्त से देखने को मिलेगा। मतलब कि 6GB variant आपको अभी देखने को नहीं मिलने वाला है। और आपको बता दें कि 12GB variant के अंदर आपको एक कलर मिलेगा जो कि आपको अवेलेबिलिटी इसकी भी अगस्त में होने वाली है और ये ग्रीन वुड्स वाला जो कलर है वो है और ये सिर्फ 12GB वाले फोन में है और एक लिमिटेड टाइम के लिए आने वाला है। ये फोन 12GB green woods और 6GB वाला जो फोन है वो आपको 30 अगस्त को लिमिटेड पीरियड के लिए मिलने वाला है। GB और 12GB के अंदर जो दो कलर हैं ब्लू और ग्रे वो आपको देखने को मिल सकते हैं जुलाई 28 से सभी लोगों के लिए। लेकिन अभी फिलहाल ये साइट के ऊपर आपको 26-27 जुलाई को अर्ली एक्सेस है तो ये आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें कि ये फोन HDFC के साथ आपको डिस्काउंट के ऊपर तो मिल ही रहा है, लेकिन Amazon के ऊपर जो डिस्काउंट मिल रहा है वो 500 रुपये एक्स्ट्रा आपको दिया जा रहा है। अगर आपके पास प्राइम मेंबरशिप है तो आप फिर Amazon से लीजिए, अगर आपके पास प्राइम मेंबरशिप नहीं है तो आपको जाना चाहिए OnePlus के वेबसाइट के ऊपर और वहां से ये परचेज करना चाहिए। एक और बात ये बता दें कि ये 2000 ऑर्डर्स जो हैं वो बहुत जल्दी पूरे हो जाएंगे, तो इन 2000 ऑर्डर्स के चक्कर में आप पैसा मत इधर लगाइएगा। अगर आपको रियली ये लगता है कि नहीं मुझे यहीं से लेना है, आपका प्राइम नहीं है, तभी यहाँ से परचेज करें, अदरवाइज आप प्राइम मेंबर हैं तो आप Amazon के ऊपर ही परचेज करें। दोस्तों ये फोन एक पोको के फोन के साथ लॉन्च हुआ है, काफी लोगों का पसंद पोको भी है, लेकिन परचेज करने से पहले ये बात ध्यान रखिएगा कि OnePlus Nord के अंदर काफी सारे परेशानियां हुई थी। अभी मैं ये नहीं चाहता कि आप लोग जल्दीबाजी में इस फोन को परचेज करें और आपको कोई परेशानी हो, तो मेरे हिसाब से अगर आप एक वीक रुक सकते हैं तो रुकिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। ये सिर्फ मेरा आपके लिए एक सुझाव है, क्योंकि कई बार क्या होता है लॉन्च के बाद OnePlus के फ़ोन में खास करके काफ़ी सारी परेशानियां रहती हैं। दोस्तों आपको बता दें कि आने वाले समय के अंदर बहुत सारे ऐसे सेल आएंगे जहां पे आपको दोबारा से ये फ़ोन मिलेंगे और दोबारा से फ़ोन ये अवेलेबल होंगे। इसके अलावा कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं oneplus nord 2 से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते तो वहाँ फॉलो कीजिए, वहाँ पे बहुत सारे मस्त मस्त इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं हम, वहाँ पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, सब्सक्राइब भी कर लिया तो शेयर कर दीजिए। Thank you so much देखने के लिए।